रहेंगे, लेकिन 11 अगस्त या 11 अगस्त 2023 के बाद की जितनी नियुक्तियाँ उन्हें तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाए। इस पत्र में बाकायदा सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, इसके बाद जबलपुर हाई कोर्ट के निर्णय का हवाला दिया गया है और उसी आधार पर यह निर्देश जिला शिक्षा अधिकारियों को दिए गए हैं कि इनका रिकॉर्ड निकाला जाए, कितने शिक्षकों की नियुक्ति B.ED के आधार पर 11 अगस्त या 11 अगस्त 2023 के बाद हुए हैं। एक हफ्ते के भीतर इन 25 जिलों के जिला शिक्षा अधिकारियों से विस्तृत जानकारी मंगाई गई है। इसके बाद कार्रवाई होगी और 500 से अधिक B.ED के आधार पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती में नियुक्ति पाने वाले शिक्षकों की नौकरी जाना तय है। अब इनका आगे क्या होगा ये अभी भी सवाल है। और इस आदेश में साफ तौर पर इस बात का जिक्र है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, इसके बाद जो जबलपुर हाई कोर्ट ने कहा, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँचता है फिर हाई कोर्ट पहुँचता है, इस आधार पर यह तय किया जाता है कि 11 अगस्त के पहले की जो नियुक्तियाँ हैं 2023 की वो मान्य रहेंगी, यानी कि 11 अगस्त 2023 के पहले जितनी नियुक्तियाँ हुई हैं वो सारी मान्य रहेंगी, लेकिन 11 अगस्त और उसके बाद जो लगातार नियुक्तियाँ हुई हैं उनकी नियुक्तियाँ निरस्त होंगी। तो शिक्षक चिंतित हैं जो B.ED की डिग्री के आधार पर अब तक प्राथमिक शिक्षक के तौर पर नौकरी कर रहे थे, उनकी नियुक्ति हुई थी। ये कहा गया है कि प्राथमिक शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में यानी कि भर्ती प्रक्रिया में D.ED की डिग्री मान्य होगी, यानी कि B.ED नहीं बल्कि D.ED डिग्री धारक ही प्राथमिक शिक्षक के तौर पर नौकरी कर सकेंगे, बच्चों को पढ़ा सकेंगे।
आकाश, जो शिक्षक, जो teachers इस क्राइटेरिया में नहीं आ पाते हैं, जो इन नियमों में खरे नहीं उतरे हैं, ऐसे कितने शिक्षक हैं और उनका अब क्या होगा? उनके उनके उनको भविष्य को लेकर जाहिर सी बात है उनकी चिंता भी अब जायज़ है।
निश्चित तौर पर चिंताएँ बढ़ेंगी क्योंकि अब नौकरी पर खतरा है। मैंने पहले भी कहा कि 500 से अधिक शिक्षक हैं, यानी कि एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं है, क्योंकि जिला शिक्षा अधिकारियों से ये परीक्षण करने के लिए भी कहा है कि जिसके दस्तावेजों में गलती से भी कहीं D.ED का जिक्र है और वो B.ED डिग्रीधारी है तो उसकी नियुक्ति भी तत्काल प्रभाव से दर्ज की जाए। इसका क्राइटेरिया मैच इतना ही है कि जो B.ED डिग्री धारक हैं और जिनकी नियुक्ति B.ED डिग्री के आधार पर प्राथमिक शिक्षक के तौर पर हुई है, उनकी योग्यता ही, उनकी नियुक्ति ही निरस्त मानी जाएगी। जो D.ED के आधार पर नियुक्ति पाए वो यथावत पढ़ाते रहेंगे, वो सुरक्षित हैं। लेकिन 11 अगस्त को, 11 अगस्त 2023 या उसके बाद जितनी नियुक्तियाँ B.ED के आधार पर हुई हैं वो नियुक्तियाँ निरस्त होंगी, ये लोक शिक्षण संचालनालय ने साफ किया है।
ठीक है, विस्तार से जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।